हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting masterclass and this is the 47th lecture. ये मेरा 47th lecture है on the subject business mathematics and आज इस लेक्चर से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक new chapter that is permutation and combination. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये Permutationandcombination. ये चैप्टर आज से हम शुरू करने जा रहे हैं। काफी स्टूडेंट्स इस टॉपिक के लिए काफी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे, तो फाइनली आज से हम ये चैप्टर पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। और मैं कोशिश करूंगी कि 5 से 6 लेक्चर वीडियोस में ये जो पूरा चैप्टर है इसको हम फिनिश कर लें with lots of example, with lots of question. बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस लेक्चर के बाद, ये जो 5 से 6 लेक्चर्स होंगे, इन लेक्चर वीडियो को देखने के बाद आपके जितने भी डाउट हैं regarding this topic permutation and combination वो क्लियर हो जाएंगे, राइट। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये जो चैप्टर है Permutationandcombination, पहले इसकी एक खास बात बता देती हूँ कि this chapter is very logical. ये जो चैप्टर है ना बहुत लॉजिकल है। यहाँ पे कैलकुलेशन, आपको कोई बहुत लंबे लंबे कैलकुलेशन नहीं करने हैं, सिंपली आपको एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन करना होगा, सिंपल, ठीक है। लेकिन this chapter is more logical, बहुत लॉजिक है इस चैप्टर में, तो इसे अच्छे से पढ़िएगा। बहुत स्कोरिंग है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो बहुत स्कोरिंग है, क्योंकि यहाँ पे अगर समझ में आ गया ना लॉजिक, क्वेश्चन समझ में आ गया तो ज्यादा कैलकुलेशन में आपको नहीं पढ़ना है, झटपट आंसर आएगा, ठीक है। तो इसे ध्यान से समझिएगा, बहुत स्कोरिंग में कहूंगी कि ये चैप्टर है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं Permutationandcombination, और एक स्टोरी के साथ शुरू करेंगे इस चैप्टर को। एक नहीं, आपको मैं 3 स्टोरी सुनाऊंगी, ठीक। पहली स्टोरी ये है हमारा चिंटू, ठीक है। ये क्या था कि अपने दोस्तों के साथ इसका कहीं ट्रिप का प्लान बना है, किसी हिल स्टेशन पे घूमने जा रहा है अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। फिर इसने बहुत अच्छे से अपना बैग वैग पैक किया, फिर ये गया हिल स्टेशन पे, ठीक। प्रॉब्लम क्या हो गई कि वो जो ब्रीफ केस लेके गया था वो ब्रीफ के केस कुछ ऐसा था, ये जो नंबर लॉक वाले जो ब्रीफ केस होते हैं ना, वैसा ब्रीफ केस लेके गया था, जहां पे यहाँ पे 3 नंबर लॉक थे, ऐसे ये नंबर लॉक वाले ब्रीफ केस थे। यहाँ पे जो डिजिट्स हैं 0 से लेके 9 तक का डिजिट इसमें सेट करना था, और वो सही सेट करेंगे तभी ये ब्रीफ केस खुलेगा, ठीक। तो चिंटू एक्साइटमेंट में अपनी मदर से ये जो ब्रीफ केस में इसने अपना जो सामान पैक किया उसका ये जो लॉक का जो नंबर था ना वो पूछना भूल ही गया। वो इतना एक्साइटेड था अपने ट्रिप पे जाने के लिए। तो इसने फिर अपनी मदर को फोन किया, ठीक है, कि इसका लॉक का नंबर क्या है। तो इसकी मदर ने बताया कि जो पहला डिजिट है वो 7 है, ठीक। बस इतना ही बताया था कि फोन डिस्कनेक्ट हो गया।
और ये चिंटू का दोबारा फोन लगा ही नहीं। ठीक, तो यानी पहले इसको ये तो समझ में आ गया कि पहला डिजिट जो है सेवन है, बट इसको अभी दो डिजिट्स और चाहिए थे, और ये जो डिजिट है ये जीरो से नाइन के बीच में होने चाहिए। ठीक है, कोई नंबर होना चाहिए जो जीरो से नाइन के बीच में है। तो अब चिंटू परेशान हो गया। तो फिर अब उसने क्या किया, उसने लिया पेपर और पेन और फिर लगा सारे कॉम्बिनेशन बैठाने। यहाँ पे वन टू हो सकता है, वन वन हो सकता है, वन टू हो सकता है, वन थ्री हो सकता है, वन फोर हो सकता है, ऐसे करके वो कॉम्बिनेशन बैठाने लगा, परेशान हो गया। ठीक, और ये कितना टीडियस टास्क है। अगर आपको ऐसे तीन डिजिट मतलब ये फिल करने हैं जिसमें आपको चलो पता चल गया है, चिंटू को पता चल गया कि ये जो पहला, इस लॉक का जो पहला नंबर है वो सेवन है, बट अगले दो नंबर इसे नहीं पता है, तो चिंटू का तो ट्रिप कह लीजिए पूरा स्पॉइल ही हो गया। सारा सामान इसी बैग में था और अब ये बैग ही नहीं खुल रहा है, तो वो तो पेपर पेन लेकर के कॉम्बिनेशन बनाने में लग गया। ठीक, और फिर कॉम्बिनेशन भी बहुत टीडियस है, सबको ट्राई करना बहुत मुश्किल है ना। ठीक, तो इसी टाइप की जो प्रॉब्लम होती है ना, इसको सॉल्व किया जाता है यूजिंग बेसिक काउंटिंग टेक्निक। इस टाइप की जो प्रॉब्लम होती है ना, उसको सॉल्व किया जाता है यूजिंग बेसिक काउंटिंग टेक्निक। और ये जो चैप्टर है Permutationandcombination का, इसमें हम यही पढ़ने वाले हैं। इसी टाइप की जो प्रॉब्लम है किस टाइप से सॉल्व की जाती है, बेसिकली कितने कॉम्बिनेशंस बनेंगे इन दो प्लेसेस को अगर जीरो से लेके नाइन जो डिजिट है उनसे अगर फिल किया जाए तो कितने कॉम्बिनेशंस बनेंगे। इस टाइप की जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है बेसिक काउंटिंग टेक्निक Permutation से सॉल्व की जाती है, जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये आपको क-, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर एक और कहानी सुनाती हूँ। अब हम पढ़ेंगे fundamental principle of accounting. Fundamental principle of counting. ठीक, ये जो चिंटू है, यही जो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ जो जाना था घूमने के लिए, तो इसने खूब सारी शॉपिंग की थी। तो इसने क्या किया, दो टी शर्ट खरीदी येलो और ब्लू कलर की, और तीन कैप्स खरीदी, ब्लू कलर की, रेड कलर की, येलो कलर की। ठीक है, अब अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आए कि कितने डिफरेंट तरीके से ही can dress up using these two T shirts and three caps, ये जो दो टी शर्ट है और तीन कैप है, इनको पहन करके ये जो चिंटू है ये कितने डिफरेंट तरीके से ड्रेसअप हो सकता है, अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आए तो हम यूज करते हैं Fundamental Principle Of Counting. ठीक, देखिए कैसे होगा। देखिए ये जो, अ, कैप है, कैप कितने टाइप की है, तीन टाइप की कैप है। तो अगर हम लेते हैं क्या, इनका हम नाम रख देते हैं, ये सी वन कैप है, ये सी टू कैप है, ये सी थ्री कैप है। टी शर्ट का नाम रख देते हैं, ये टी वन टी शर्ट है, ये टी टू टी शर्ट है। ठीक, तो पहली जो कैप है सी वन कैप है, सी वन कैप के साथ तो वो दो टी शर्ट पहन सकता है, ये जो ब्लू कैप है उसके साथ वो टी शर्ट वन पहन सकता है, टी शर्ट टू पहन सकता है। ठीक है, तो ये क्या हो गए, दो ड्रेस, अ, ड्रेसिंग कह लीजिए कॉन्सेप्ट हो गए। उसने पहली, अ, कैप के साथ पहली टी शर्ट पहनी और पहली कैप के साथ दूसरी टी शर्ट पहनी। ठीक है, सी वन टी वन और सी वन टी टू बना। फिर इसके बाद दूसरा जो ड्रेसिंग कॉम्बिनेशन वो बना सकता है वो क्या, दूसरी कैप रेड कैप के साथ क्या कर सकता है, फिर से पहली टी शर्ट और दूसरी टी शर्ट पहन सकता है। तो ये बना दूसरा कॉम्बिनेशन। ठीक है, सी टू टी वन और सी टू टी टू, ये समझ रहे हैं ना, ये red cap yellow T shirt, red cap और ब्लू टी शर्ट, ठीक। फिर तीसरा ड्रेसिंग कॉम्बिनेशन क्या वो बना सकता है, तीसरी कैप यानी जो येलो कैप है, येलो कैप के साथ येलो टी शर्ट और ब्लू टी शर्ट, ऐसे बना सकता है कॉम्बिनेशन। तो अगला जो कॉम्बिनेशन बना सी थ्री टी वन और सी थ्री टी टू, ठीक है। तो आप अगर काउंट करिए टोटल इसने कितने ड्रेसिंग कॉम्बिनेशन बनाए, इसके पास तीन कैप थी और दो टी शर्ट थी, तो इसने कितने ड्रेसिंग कॉम्बिनेशन बनाए, इसने छह पॉसिबिलिटीज बनाई। पहली कैप के साथ दोनों टी शर्ट, दूसरी कैप के साथ दोनों टी शर्ट, तीसरी कैप के साथ दोनों टी शर्ट, तो कितनी टोटल पॉसिबिलिटी बन रही है, छह पॉसिबिलिटीज बन रही है, ठीक। ये चीज समझ में आई। इसी को कहा जाता है Fundamental Principles Of Counting. अभी आगे मैं इसको डिटेल में और बताती हूँ, एक और एग्जाम्पल से पहले समझते हैं। फिर चिंटू को अब स्कूल जाना था, ठीक है, वो ट्रिप वगैरह लगा के आ गया है वापस, अब अब वो स्कूल जा रहा है, ठीक है। तो स्कूल में उसको दिया गया है, उसके पेरेंट्स ने उसको दो बैग, नए बैग खरीद के ला के दिए, एक ब्लू बैग एक रेड बैग। उसको तीन टिफिन ला के दिए, एक ग्रीन ब्लू पर्पल, तीन टिफिन ला के दिए। और इसको जो बॉटल थी, ओहो ये तो गर्ल वाली बॉटल है पर चलो चल जाएगी, इसको दो टाइप की बॉटल्स ला के दी दी गई, ठीक है। चलिए इसका नाम कर देते हैं, बैग जो है बी वन बी टू और टिफिन का कर देते हैं T one T two T three, और फिर ये जो बॉटल्स हैं इनको कर देते हैं डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू, ठीक है। और अगर कहा जाए कि कितने डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना के चिंटू इन्हें ले जा सकता है, ठीक है, इन आइटम्स को, ये जो इतने आइटम्स हैं, दो टाइप के बैग हैं, तीन टाइप के टिफिन है और दो टाइप की वाटर बॉटल है, इनको अगर चिंटू कैरी करे, ठीक है, तो कितने तरीके से वो कैरी कर सकता है अगर वो चूज करे वन एट ए टाइम, यानी दोनों में से कोई एक बैग ले, तीनों टिफिन में से कोई एक टिफिन ले, दोनों बॉटल में से कोई एक बॉटल पिक करे, ठीक है, तो कितने कॉम्बिनेशंस बना सकता है चिंटू, कितने कॉम्बिनेशन से ये ले जा सकता है, ठीक। तो इस टाइप की प्रॉब्लम एकदम सेम वही, तो ये बेसिकली जो कॉन्सेप्ट हम यूज कर रहे हैं ना इस टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उसी को कहा जाता है Fundamental Principles Of Counting. देखिए बैग कितने तरीके से चूज किया जा सकता है, या तो बैग बी वन लेके जाएगा या बैग बी टू लेके जाएगा। अब बैग बी वन के साथ वो टिफिन टी वन, एक दिन बैग बी वन लेके गया, उसके साथ टिफिन टी वन लेके गया। अब टिफिन टी वन के साथ वो वाटर बॉटल पहली भी ले जा सकता है, दूसरी भी ले जा सकता है, ठीक है। एक बार पहली ले जाएगा, फिर अगले दिन दूसरी ले जाएगा। तो ये बन गए दो कॉम्बिनेशन। तो पहला क्या बना, पहले बैग बी वन बैग के साथ टी वन टिफिन लिया, डब्ल्यू वन बॉटल लिया। फिर दूसरा कॉम्बिनेशन क्या बन सकता है, बी वन बैग के साथ T one tiffin, W two water bottle, ठीक। ऐसे ही दूसरा कॉम्बिनेशन क्या बन सकता है, बी वन पहले बैग के साथ यानी ब्लू बैग के साथ दूसरा टिफिन ले, यानी ये जो ब्लू वाला टिफिन है ना, ये ब्लू टिफिन ले और फिर वाटर बॉटल चाहे पहली ले ले चाहे दूसरी वाटर बॉटल ले ले। तो ये बन गया आपका तीसरा और ये चौथा कॉम्बिनेशन। ये बात समझ में आ रही है ना?
फिर अगला क्या कॉम्बिनेशन कर सकता है, पहला बैग, वही ब्लू बैग के साथ तीसरा टिफिन ले, तीसरा टिफिन ये पर्पल वाला जो टिफिन है, पर्पल वाला टिफिन ले। अब पर्पल वाले टिफिन के साथ भी या तो पहली वाटर बॉटल ले सकता है या दूसरी ले सकता है, ठीक है। तो क्या कॉम्बिनेशन बन गया, पहला बैग, तीसरा टिफिन, पहली बॉटल, पहला बैग, तीसरा टिफिन, दूसरी वाटर बॉटल, ठीक है। तो ये दो और कॉम्बिनेशन बन गए, ठीक है। तो यहाँ टोटल कितने बन गए, छह कॉम्बिनेशन बन गए। ऐसे ही अभी तो केवल पहले बैग की कहानी है, अब जिस दिन उसका मन किया दूसरा बैग लेके जाएंगे, ठीक है, रेड बैग लेके जाएंगे, तो रेड बैग के साथ भी सेम कहानी है। रेड बैग के साथ पहला टिफिन ले जा सकता है, पहले टिफिन के साथ दो वाटर बॉटल का ऑप्शन है, दूसरा टिफिन या फिर ले, ले जा सकता है, उसके साथ भी दो वाटर बॉटल ले जा सकता है। तीसरा टिफिन, ठीक है, तीसरा टिफिन मतलब ये पर्पल वाला टिफिन और उसके साथ पहली वाटर बॉटल ले जाए चाहे दूसरी ले जाए। तो देखिए इतने कॉम्बिनेशंस, ठीक है, ये कितने कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, इतने सारे कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं, ठीक है। अगर उसके पास दो बैग है, ठीक है, तीन टिफिन है और दो वाटर बॉटल है, ठीक है, अगर केवल उसके पास इतनी चीजें हैं तो जो नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन टोटल बन रहे हैं ना वो ट्वेल्व पॉसिबिलिटीज बन रही है, यानी बारह डिफरेंट तरीके से वो इन आइटम्स को स्कूल लेके जा सकता है, ठीक है। अगर वो पिक करता है वन एट अ टाइम, यानी बैग में से कोई एक बैग लेता है, टिफिन में से कोई एक टिफिन लेता है और वाटर बॉटल में से कोई एक वाटर बॉटल लेता है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ये कितने तरीके से ले जा पा रहा है, बारह तरीके से। तो यहाँ पर तो कह लीजिए चीजें लिमिटेड थी, तो हमने ऐसे करके टेबल बना के देख लिया, ऐसे ट्री का डायग्राम बना के देख लिया और हमने समझ लिया कि ये कितने तरीके से ले जा सकता है। पर अगर ये नंबर ऑफ आइटम अगर बहुत ज्यादा हो तो, अगर नंबर ऑफ आइटम इवन इतना भी बहुत मुश्किल है कैलकुलेट करना, ये तो मैंने बहुत ट्री ऐसे बना दी, बट इतना भी कैलकुलेट करना बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए इस टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फिर ये कॉन्सेप्ट आया था Fundamental Principles Of Counting, ठीक है। इस टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम यूज करते हैं Fundamental Principles Of Counting, या जिसको कहा जाता है मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, या जिसको कहा जाता है मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल। और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, बहुत काम का है, बहुत सारी प्रॉब्लम इस प्रिंसिपल को यूज करके सॉल्व की जाती है। अब ये प्रिंसिपल है क्या, ये मैं बताती हूँ। प्रिंसिपल क्या कहता है कि if an event occur in m different ways, अगर कोई इवेंट है m different ways, m m different ways से अकर करता है, ठीक है, और उस इवेंट के बाद एक दूसरा इवेंट है जो एन डिफरेंट वेज से अकर करता है, ठीक है। अगर कोई इवेंट एम तरीके से होता है, एम डिफरेंट वेज से होता है, और उसके आगे एक दूसरा इवेंट होता है जो एन डिफरेंट तरीके से होता है, then total number of occurrence of the event, तब वो इवेंट, वो जो टोटल पूरा इवेंट है, ठीक है, उसके अकर करने के टोटल तरीके कितने हो सकते हैं, एम इंटू एन।
ठीक, ये बात समझ में आई। अभी एग्जाम्पल, वो जो पिछला एग्जाम्पल था उसी को हम फिर से डिस्कस करेंगे तो समझ में आ जाएगा। और ये जो प्रिंसिपल है ना, इसको जनरलाइज कर सकते हैं for any finite number of event. यानी यहाँ पे जो एम और एन लिया है, ये कोई भी बड़े फाइनाइट मतलब नंबर ले सकते हैं, कोई भी बड़े नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट के साथ ये जो प्रिंसिपल है एप्लीकेबल है। इसी को कहा जाता है Fundamental Principle Of Counting, या जिसको मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल कहते हैं। ठीक, जैसे ये जो अभी मैंने पिछला एग्जाम्पल बताया था, स्क्रीन क्लियर करके एक बार फिर से, अब तो हम जान गए हैं ना फंडामेंटल प्रिंसिपल। तो देखिए कैप को, कैप को सिलेक्ट करने के कितने तरीके हैं, थ्री तरीके हैं। थ्री, ये जो कैप को सिलेक्ट करने का जो इवेंट है उसमें उसको कितने तरीके से कर सकते हैं, थ्री वेज से। और टी शर्ट को सिलेक्ट करने के कितने तरीके हैं, टू वेज हैं। यानी ये जो कॉम्बिनेशन, ये जो पूरा इवेंट है, यानी एक कैप पिक करनी है और एक टी शर्ट पिक करनी है, ये जो पूरा इवेंट है इसको अकर करने के कितने तरीके हो सकते हैं, three into two this is equal to six possible ways हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे बना करके देखा था, लेकिन मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल यही कहता है कि अगर कोई इवेंट एम तरीके से अकर कर रहा है और दूसरा उसी के आगे वाला इवेंट एन तरीके से अकर कर रहा है, तो वो जो टोटल इवेंट है वो एम इंटू एन तरीके से अकर करेगा। जैसे एक और एग्जाम्पल यही वाला जो है इसको फिर से देखते हैं। जैसे बैग को सिलेक्ट करने के कितने तरीके हैं, टू तरीके हैं। फिर टिफिन को सिलेक्ट करने के कितने वेज हैं, थ्री वेज हैं। और ये जो वाटर बॉटल है इसको सिलेक्ट करने के कितने तरीके हैं, टू वेज हैं। यानी इस इवेंट को प्लस इसमें से एक पिक करना है और अगर इसमें से एक पिक करना है तो इसके total number of possible ways कितने हो सकते हैं, three into two into two, यानी ट्वेल्व पॉसिबल वेज हो सकते हैं। तो यही तो कह रहा है मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल कि if an event occur in m different ways, ठीक है, और उसके आगे कोई दूसरा अनदर इवेंट है जो अगर अकर कर रहा है एन डिफरेंट वेज से, और फिर उसके बाद कोई तीसरा इवेंट है वो अगर कर रहा, अकर कर रहा है पी डिफरेंट वेज से, तो जो total number of occurrence of the event होगा वो क्या होगा, m into n into p। ठीक, ये m तरीके से पिक कर सकते हैं, ये n तरीके से पिक कर सकते हैं, ये p तरीके से अगर पिक कर सकते हैं, तो जो total number of occurrence of event जो होगा that would be m into n into p। और एक और मैंने बात यहाँ बताई ना कि इसे जनरलाइज कर सकते हैं to finite number of event. तो यहाँ पे ठीक है मैंने m into n into p तक ही रखा, but into q into r ऐसे करके भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कितने नंबर ऑफ इवेंट है। ठीक, ये बात समझ में आ गई। तो this is the fundamental principle of counting, और इस पे आज हम करने वाले हैं बहुत सारे क्वेश्चन इसी लेक्चर में। ठीक है, तो चलिए करते हैं क्वेश्चन। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने चैनल के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगी। This is the list of subject, ये वो सारे लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट हैं जो मैं आज की तारीख यानी सितंबर 2022 तक अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। अगर ये वीडियो आप कुछ सही आ, समय बाद देख रहे हैं, कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद देख रहे हैं, तो होपफुली मैं इसमें काफ़ी न्यू सब्जेक्ट ऐड कर चुकी होंगी। 500 से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स मैं आज की तारीख तक अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा, इसकी हेल्प से पढ़िएगा।
इन सारे ही सब्जेक्ट की सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने अपने चैनल पे बनाई हुई है, तो ज़रूर एक बार जाके उसको चेक करिएगा, ठीक है। और चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपको मेरे जो अपकमिंग वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन मिल पाएगी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम करेंगे बहुत सारे क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? Find the number of four letter words with और without meaning which can be formed out of the letters of the word best where repetition of letter is not allowed. Question समझ में आया? आपको फोर लेटर वर्ड बनाना है। ये जो फोर लेटर वर्ड है ये आपको बनाना है, चाहे मीनिंगफुल हो चाहे विदाउट मीनिंग वर्ड हो, ठीक है। और इसको बनाने में आपको जो लेटर्स यूज करने हैं वो ये जो वर्ड है बेस्ट, इसके लेटर होने चाहिए, यानी बी ई एस टी, ठीक है, ये यूज करना है। जहां पे repetition of letter is not allowed, जहां पे एक लेटर को आप एक ही बार यूज करेंगे, रिपीटिशन नहीं अलाउड है, ठीक है। तो आपको लेटर ये बताना है कि कितने तरीके से ये फोर लेटर वर्ड्स बना सकते हैं, ठीक। तो देखिए ये है वो फोर लेटर वर्ड्स, मैंने ये फोर वैकेंट प्लेसेस ये शो की हैं, ठीक है, फोर बॉक्सेस हैं, इसमें आपको लेटर फिल करना है ताकि फोर लेटर वर्ड्स बने। तो आपको बताना है कि कितने फोर लेटर वर्ड्स बन जाएंगे, ठीक है। चलिए अगर ऐसे, अगर आपको ये जो कॉन्सेप्ट है Fundamental principleofcounting का कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप क्या करेंगे, आप सीधे पेन पेंसिल लेंगे, फिर B E S T, B S T E, ठीक है, और एस टी ई, ऐसे करके ऐसे करके बनाना शुरू करेंगे और फिर परेशान हो जाएंगे, ठीक है। बट क्योंकि आपने पढ़ा है Fundamental principleofcounting, तो अब आप यूज करेंगे ये कॉन्सेप्ट। नहीं अगर पता है कॉन्सेप्ट तो आप डिफरेंट ऐसे कॉम्बिनेशन बनाते जाएंगे और उसमें परेशान होंगे और ये बड़ा टीडियस टास्क है, ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो हम यूज करेंगे Fundamental principleofcounting, जो क्या कहता है कि अगर कोई इवेंट एम तरीके से अकर करता है, दूसरा इवेंट अगर एन तरीके से अकर करता है, तीसरा इवेंट पी तरीके से अकर करता है, चौथा इवेंट अगर आर तरीके से अकर करता है, तो total number of occurrence of the event is M into N into P into R. ये हमने पढ़ा है, ठीक। तो वही लॉजिक हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। ये जो पहली प्लेस है ये फोर डिजिट लेटर है, फोर लेटर वर्ड है, सॉरी ये एक वर्ड है, ठीक है, फोर लेटर वर्ड है। तो पहला जो बॉक्स है इसको हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं बताइए। इस लेट इस बॉक्स को मुझे फिल करना है, कितने तरीके से फिल कर सकती हूँ? बी ई एस टी, चार लेटर है ना, तो इसको मैं फोर तरीके से फिल कर सकती हूँ, ठीक। फिर ये जो दूसरा बॉक्स है इसको मैं कितने तरीके से फिल कर सकती हूँ? तो देखिए एक लेटर तो मैंने यहाँ पे डाल दिया ना, तो अब कितने लेटर बच गए, तीन बचे, तो ये इस बॉक्स को मैं तीन तरीके से फिल कर सकती हूँ। फिर अगला जो बॉक्स है इसको मैं कितने तरीके से कर सकती हूँ, तो दो लेटर तो मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं, तो तीसरा जो बॉक्स है इसको मैं दो तरीके से फिल कर सकती हूँ, क्योंकि एक मैंने इसमें डाल दिया, एक मैंने इसमें डाल दिया, तो अब दो ही लेटर बचे ना, तो इतने तरीके से। फिर इसके बाद जो चौथा बॉक्स है इसको कितने तरीके से फिल कर सकती हूँ, तो ये जो चौथा बॉक्स है इसको मैं एक तरीके से ही फिल कर सकती हूँ, क्योंकि आखिरी एक ही लेटर तो बचा है। ठीक है, तो पहला जो इवेंट है, पहला इवेंट क्या है कि पहला बॉक्स को, ये जो पहला लेटर है इसको फिल करना है, तो इसको फोर तरीके से फिल कर सकते हैं। दूसरे बॉक्स को हम थ्री तरीके से फिल कर सकते हैं, तीसरे बॉक्स को हम दो तरीके से फिल कर सकते हैं, चौथे बॉक्स को हम एक तरीके से फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग में पढ़ लिया है कि अगर तो total number of occurrence of event is four into three into two into one, यानी कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके बताइए, this would be twenty four, यानी ट्वेंटी फोर कॉम्बिनेशन बनेंगे। अगर ये जो वर्ड है, ये जो वर्ड है बेस्ट, अगर इसके लेटर्स को मैं रीअरेंज करूं, ठीक है, और फोर लेटर वर्ड ही बनाऊं, तो कितने तरीके बनेंगे, ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो क्या आप ऐसे बना पाते हैं, टी एस ई ऐसे करके बनाते रह जाते हैं, ट्वेंटी फोर नहीं बन पाता। तो अगर आपको झटपट बताना है कि कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, तो हम सीधे fundamental principle of counting use करेंगे और हमें पता चल जाएगा ट्वेंटी फोर है। ठीक, अच्छा, आप सोच रहे होंगे मैं Permutation की अभी बात नहीं कर रही हूँ। एक्चुअली Permutation क्या होता है वो अभी मैं बताऊंगी, लेकिन Permutation का combination, sorry permutation and combination समझने से पहले ये कॉन्सेप्ट आता है फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। हमारी जो बेसिक प्रॉब्लम है ये fundamental principle of counting solve कर देता है, लेकिन फिर आगे चल के फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग में थोड़ी सी दिक्कत आ गई। ठीक है, तो इसीलिए फिर कॉन्सेप्ट आया Permutation का। ठीक है, तो अभी मैं धीमे धीमे करके उस टॉपिक पे भी आती हूँ। ठीक, फिलहाल अभी हम ये पहले बेसिक क्लियर कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन क्या है कि गिवन फोर फ्लैग्स, आपको चार फ्लैग दिए गए हैं, फ्लैग मतलब झंडे, of different colours, how many different signal, कितने different signal can be generated if signal requires use of two flag one beside the other. ठीक है, आपको चार फ्लैग दिए गए हैं, चार झंडे दिए गए हैं, ये है आपके चार झंडे। ठीक है, इनकी डंडी भी बना देते हैं, ये चार फ्लैग्स हैं। ठीक है, अब इनका कलर भी देते हैं, एक रेड है, एक वाइट है, एक ब्लू है, एक ग्रीन है, ये चार फ्लैग्स हो गए। हाउ मेनी डिफरेंट सिग्नल, अब कहा जा रहा है कि कितने डिफरेंट सिग्नल इन फ्लैग से बना सकते हैं अगर एक फ्लैग को दूसरे फ्लैग के बगल में रखा जाए तो। ठीक है, एक फ्लैग को दूसरे फ्लैग के बगल में रख रहे हैं, ठीक है, बिसाइड्स ईच अदर, दो फ्लैग यूज करके कितने डिफरेंट सिग्नल बना सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपने ये फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग नहीं पढ़ा है तो आप क्या करेंगे, जल्दी से बनाना शुरू करेंगे कि रेड वाइट हो सकता है, वाइट ब्लू हो सकता है, ब्लू ग्रीन हो सकता है, रेड रेड ग्रीन हो सकता है, ऐसे करके कॉम्बिनेशन बनाना शुरू करेंगे। ठीक है, लेकिन आप तो समझदार हैं, आपने पढ़ा हुआ है फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। ठीक है, तो आप जल्दी से लगाएंगे फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग।
इसमें क्या है, डिफरेंट सिग्नल्स आपको बताना है जो दो फ्लैग से मिलके बने, जिसमें फ्लैग को एक के बगल में एक रखा गया है, ठीक। और कितने फ्लैग्स हैं, फोर फ्लैग हैं, ठीक। तो अब हमने पढ़ा है कि Fundamental Principles Of Counting वो कहता है कि अगर पहला इवेंट एम तरीके से हो रहा है और दूसरा इवेंट अगर एन तरीके से अकर कर रहा है तो total number of occurrence of the event is m cross n, ठीक। तो यानी पहला ये अगर सिग्नल है जिसमें ये है पहला फ्लैग, ये है दूसरा फ्लैग, ठीक है। तो पहले फ्लैग की प्लेस पे हम कितने फ्लैग यूज कर सकते हैं, हम इन चारों में से कोई भी फ्लैग रख सकते हैं ना। ये जो पहला बॉक्स है इसको हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, इसको हम फोर तरीके से फिल कर सकते हैं। और ये जो दूसरा प्लेस है फ्लैग का, इसको हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, इसको हम, क्योंकि एक तो हमने यहाँ पे डाल दिया ना, तो हम इसको कितने तरीके से कर सकते हैं, इसको हम थ्री तरीके से फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो total number of occurrence of the event would be m cross n, यानी फोर क्रॉस थ्री यानी ट्वेल्व। यानी कितने सिग्नल बन सकते हैं, ट्वेल्व सिग्नल बन सकते हैं अगर टू डिफरेंट फ्लैग्स यूज कर रहे हैं हम, ठीक है। टू डिफरेंट फ्लैग यूज कर रहे हैं और ये हमें चार फ्लैग दिए गए हैं। तो पहली प्लेस पे हम इन चारों फ्लैग में से किसी भी फ्लैग को रख सकते हैं, यानी the event of choosing one flag for first position is four, the event of choosing uh, मतलब रिमेनिंग फ्लैग में से अगर हमें चूज करना है सेकंड पोजीशन को फिल करने के, तो वो थ्री वेज हो सकते हैं। तो यानी टोटल नंबर ऑफ इवेंट कितने होंगे, फोर क्रॉस थ्री यानी ट्वेल्व, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, how many two digit even number, कितने टू डिजिट इवन नंबर, ये टू डिजिट्स हो गए, ठीक है। How many two digit even number can be formed from the digit one two three four five. आपको डिजिट दिए गए हैं वन टू थ्री फोर फाइव और आपको बताना है कि कितने टू डिजिट इवन नंबर बन सकते हैं if the digits can be repeated, अगर डिजिट रिपीट हो सकते हैं तो, ठीक है। यानी मतलब दोनों प्लेस पे वन वन भी हो सकता है, टू टू भी हो सकता है, ठीक है, यानी डिजिट रिपीट हो सकते हैं। तो उस केस में आपको बताना है कि कितने टू डिजिट इवन नंबर बन सकते हैं, ठीक। This is the question. तो देखिए ये क्या है, दिस इज वंस प्लेस, ये क्या है, दिस इज टेंस प्लेस, ठीक है। टू डिजिट इवन नंबर बनाना है ना, ये वंस प्लेस हो गई, ये टेंस प्लेस हो गई। अब इवन नंबर, खास बात क्या है इवन नंबर, तो इवन नंबर में हम जानते हैं वंस प्लेस पे क्या होता है, कोई भी इवन नंबर होगा तभी वो इवन नंबर है ना। तो वंस प्लेस में या तो टू होगा या फोर हो सकता है। नंबर हमें केवल यही दिए गए हैं एक दो तीन चार पांच। तो वंस प्लेस को अगर हमें फिल करना है तो यहाँ पे केवल टू हो सकता है या फोर हो सकता है, और कोई दूसरा नंबर नहीं हो सकता, क्योंकि दूसरा नंबर होगा तो ये ऑड में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो ये नंबर इवन बनाना है हमें, तो यानी ones place could be filled by two ways. ये जो वंस प्लेस है इसको कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, दो तरीके से।
ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे केवल दो नंबर हम फिल कर सकते हैं, एक टू फिल कर सकते हैं, एक फोर फिल कर सकते हैं। फिर टेंस प्लेस की अगर मैं बात करूं तो टेंस प्लेस को हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, यहाँ पे तीन मत कहिएगा, ठीक है। क्यों नहीं कहिएगा? क्योंकि इसमें कहा गया है कि digits can be repeated, digits repeat हो सकते हैं, यानी अगर यहाँ पे टू है तो यहाँ टू हो सकता है, यहाँ फोर है तो यहाँ फोर हो सकता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं टेंस प्लेस को हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, तो हमारे पास कितने डिजिट हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, हमारे पास पांच डिजिट हैं, तो टेंस प्लेस को हम पांच तरीके से फिल कर सकते हैं। वंस प्लेस को हम टू तरीके से फिल कर सकते हैं, तो यानी total number of occurrence of the event is five into two यानी टेन। टोटल नंबर तरीके, टोटल कितने तरीके हैं इन टू डिजिट इवन नंबर को फिल करने के लिए, पांच इंटू टू ये दस, ठीक है, यानी दस तरीके से हम ये इवन नंबर बना सकते हैं अगर हमें ये पांच नंबर दिए गए हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक। सिंपल था ना, आपको I hope समझ में आ गया होगा। वैसे और क्वेश्चन जो भी आपकी बुक में है वो करिएगा, यही सिंपल लॉजिक यूज करना है, एम क्रॉस एन, ठीक है। पहला इवेंट अगर एम तरीके से होता है, दूसरा इवेंट एन तरीके से होता है, तीसरा इवेंट पी तरीके से होता है, अगला इवेंट आर तरीके से होता है, अगला इवेंट एस तरीके से होता है, तो आपको total number of occurrence of event पता करना है, तो इन सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए। यही है Fundamental Principles Of Counting, ठीक। लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम थी, ठीक है, इसीलिए फिर कॉन्सेप्ट आया Permutation का, ठीक। तो अभी ऐसा करती हूँ मैं ये लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करती हूँ क्योंकि ऑलरेडी लेक्चर काफी लेंदी हो गया है। अब आगे मैं आपको अब बताऊंगी Permutation क्या प्रॉब्लम थी इस कॉन्सेप्ट में। एक्चुअली प्रॉब्लम नहीं थी, बस थोड़ा सा वो मैं अभी डिटेल में आगे बताऊंगी। तब तक आप अपनी बुक से जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं इतना पढ़ के रखिए। अगले लेक्चर में अब हम स्टार्ट करेंगे Permutation, ठीक। तो चलिए, I hope आज जो मैंने पढ़ाया है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.